Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो पे हम बात करने वाले हैं ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी पे। ओके, तो देखिए ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी की अगर मैं आपको एक बात बता दूं कि ये दूसरे जो इनके टॉपिक हैं जैसे रेक्टिफायर हो गया, सेंसर वगैरह है, उनके कंपेयर में काफी अच्छा टॉपिक है। ठीक है, इन पे तो हमारा एक शॉर्ट नोट जरूर आता है, इनके सारे टॉपिक्स में हमारे शॉर्ट नोट एक या दो शॉर्ट नोट हमारे आते ही आते हैं। तो मैं आपको ये बोलना चाह रही हूँ कि अगर आपको ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी पे या फिर दूसरे किसी टॉपिक पे कंपेयर मतलब कुछ लिखना हो, ऑप्शनल में आया हो, तो आप ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी कीजिए, क्योंकि ये आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। थोड़ा सिंपल है। मैंने और वीडियो मतलब दू, दूसरे टॉपिक है उस पर भी वीडियोस अपलोड किए हैं, होप आपने वो वीडियोस देखी हो और आपको थोड़ी हेल्प मिली हो मेरी वीडियोस से। तो आज की वीडियो पे हम बात करेंगे स्टोरेज ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी पे। ओके, तो देखिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे इस पर लिखा हुआ है ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी, देखो आप इसे ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी भी बोल सकते हैं, डिवाइस भी बोल सकते हैं। सिलेबस पर आपको डिवाइस करके दिया हुआ है। ओके, तो ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस क्या होती है? ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस जो होती है एक टाइप की डिवाइस है जो क्या यूज करती है, यूज करती है ऑप्टिकल टेक्निक। ऑप्टिकल टेक्निक का यूज करके क्या करती है, डाटा को सेव भी करती है और रिट्रीव भी करती है on a disc like Blu-ray, CD and DVD. Overall ये क्या बोलना चाह रहा है, ये बोल रहा है ये एक टाइप की डिवाइस है जो कि ऑप्टिकल टेक्निक्स का यूज करके हमारा जो डाटा हम उसको देंगे उसको क्या करेगा, सेव भी करेगा, रिट्रीव करेगा। कहाँ, डिस्क में, जैसे ब्लू रे, सीडी एंड डीवीडी में। ओके, जैसे हमारा कोई डाटा है उसको हम लोग क्या कराना है, सेव कराना है, तो ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस का वो काम होता है कि वो ऑप्टिकल टेक्निक्स का यूज करके उस डाटा को जो हम उसे दे रहे हैं उसे सेव करे और रिट्रीव कर दे, ताकि हमको फ्यूचर में अगर वो डाटा दोबारा चाहिए तो हम उसका यूज कर सकें। और वो डाटा को सेव करता है ऑन ए डिस्क जैसे ब्लू रे, सीडी एंड डीवीडी में। ओके, ये चीज तो सिंपल है। अगला बोल रहा है the device use laser light. ये डिवाइस किसका यूज करता है, ऑप्टिकल टेक्निक्स में लेजर लाइट का यूज करता है। जैसे मैंने बताया था ऑप्टिकल टेक्निक में ये लेजर बीम का यूज करता है। ठीक है, लेजर लाइट बोला या लेजर बीम का यूज करता है बोला है, दोनों सेम चीज है। तो ये क्या बोल रहे हैं, ये डिवाइस लेजर लाइट का यूज करता है to read information on a disc and to write a new information on a disc for the further retrieval. ठीक है, तो ये जो हमारा इंफॉर्मेशन है उसको रीड करने के लिए या फिर नई इंफॉर्मेशन को ऐड करने के लिए क्या है, लेजर लाइट का यूज करता है। ओके, इतनी चीज क्लियर हुई। अब जो ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है उसको हम लोग तीन टाइप में क्लासीफाई करते हैं, यानी कि तीन टाइप की स्टोरेज एक्टिव मतलब ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी है। पहला है कॉम्पैक्ट डिस्क, दूसरा है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, यानी कि हम बोलेंगे पहला है हमारा सीडी, सीडी का फुल फॉर्म हो गया कॉम्पैक्ट डिस्क, और दूसरा है हमारा डीवीडी, डीवी का डी का फुल फॉर्म हो गया डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क या फिर डिजिटल वीडियो डिस्क। ओके, और लास्ट है हमारा ब्लू रे डिस्क। ठीक है, जैसे हमने यहाँ पर को देखा था Blu ray disc, CD and DVD में ये स्टोर करता है। ओके, अब देखिए कॉम्पैक्ट डिस्क के भी हमने तीन क्लास पढ़ना है, जैसे हमारा सीडी रोम हो जाता है, एक हो जाता है सीडी आर और तीसरा हो जाता है सीडी आर डब्ल्यू। ओके, ये चीज क्लियर हुई ना। आओ हम स्टार्ट करते हैं। पहला पहला जो टाइप है वो है हमारा सीडी। तो सीडी के बारे में पढ़ते हैं। ओके, तो सीडी के बारे में क्या बोल रहा है, देखिए, ये बोल रहा है कि सीडी जिसे हम कॉम्पैक्ट डिस्क कहते हैं, एक कॉम्पैक्ट डिस्क और device is a device that a computer use to add a data that is encoded digitally on a compact disc. ये कॉम्पैक्ट डिस्क एक टाइप की डिवाइस है जिसका यूज़ कौन करता है? कंप्यूटर करता है। किस लिए यूज़ करता है कि हमको कोई डाटा दिया हुआ है, हम उस डाटा को किसी डिस्क में फ़ीड कर सकते हैं, तो उस डिवाइस को कम क्या बोलते हैं? कॉम्पैक्ट डिस्क। यानी कि सीडी में, सीडी एक टाइप की डिवाइस है जिसमें हम क्या है, अपना दिया हुआ डाटा, मतलब इंसानों द्वारा दिया हुआ डाटा कंप्यूटर क्या है, इस डिस्क पे यानी कि इस ड्राइव पे ऐड करता है, उस डिस्क का नाम है कॉम्पैक्ट डिस्क। ओके, इतनी चीज समझ में आई। ये बोल रहा है कॉम्पैक्ट डिस्क क्या है, एक टाइप की डिवाइस है जिसका यूज़ कंप्यूटर करता है किसके लिए, जो हम इंसान उनको जो डाटा देते हैं उस डाटा को वो फ़ीड कराता है, किस पे, कॉम्पैक्ट डिस्क पे। ओके, जिसे हम कहते हैं सीडी। तो बोल रहे हैं CD drive can be installed inside a computer compartment provided with the opening for a easier disk access. Okay, अब बोल रहे हैं the CD can store approximately 50 to 700 MB of data. ठीक है, इतनी चीज क्लियर हुई। तो वही बोल रहा है कि सीडी क्या है, सीडी एक टाइप की डिवाइस है, optically active डिवाइस है, जिसका यूज़ क्या करता है, कंप्यूटर करता है, किसके लिए, डाटा को ऐड करने के लिए, सेव करने के लिए, रिट्रीव करने के लिए। ओके, अब सीडी क्या है, अप्रोक्सीमेटली 50 टू 700 एमबी का डाटा एक बारी में स्टोर कर सकती है। ठीक है, अब सीडी के भी हमने टाइप्स पढ़ना है। पहला है CD ROM, CD R, CD R W और सीडी आर। ओके, तो पहला सीडी रोम क्या होता है, देखिए सीडी रोम बोलो या फिर आर ओ एम बोलो, तो C D R O M या फिर रोम क्या होता है, डाटा, इसमें क्या होता है, जो डाटा होता है written on this disc at the time of manufacturing. ठीक है, इस टाइप की सीडी में, इस टाइप की जो सीडी है, इस पर अगर हमने जो डाटा दिया है, जो डाटा हमने सेव करना है, ये उसी टाइम में हमको फीड करना होगा जब इसका मैन्युफैक्चरिंग हो रहा होगा। ओके, और the data can not be change once it is written by the manufacturing but it can only read. और जो इसमें डाटा हम फीड करेंगे वो क्या होगा, एक बार हमने लिख दिया तो वो दोबारा चेंज नहीं होगा। ओके, वो सिर्फ क्या है, रीड कर सकते हैं, लेकिन हम उस डाटा को फीड किए हुए डाटा को हमने सेव कर दिया तो हम उसको क्या है वापस से चेंज नहीं कर सकते। ओके, इतनी चीज क्लियर हुई। लेकिन सी डी आर के केस में क्या होता है, C D R the data is recorded on the these disc but only once. इसमें डाटा भी क्या है, इसमें भी क्या है, डाटा को हम लोग रिकॉर्ड कर सकते हैं लेकिन एक ही टाइम रिकॉर्ड कर सकते हैं, यानी कि जैसे एक बार हमने इसमें कोई डाटा फीड कर दिया तो हम उसमें दोबारा कोई डाटा ऐड नहीं कर सकते, लेकिन once the data is written in a C D R it can be erase and modified. ठीक है, तो देखो ये ऐसा बोल रहा है डाटा को हम एक ही बार तो ऐड करेंगे, ठीक है, एक बार आपने ऐड कर दिया दोबारा कोई नया डाटा आप उसमें ऐड नहीं कर सकते, लेकिन जो आपका पुराना डाटा है उसको आप दोबारा क्या कर सकते हैं, इरेज कर सकते हैं और उसे मॉडिफाइड भी कर सकते हैं। ओके, लास्ट है सी डी आर डब्ल्यू के केस पे क्या होता है, it can read and write a multiple time. इसके केस में क्या है, इस टाइप की सीडी में हम लोग जो डाटा है उसको रीड भी कर सकते हैं मल्टीपल टाइम और राइट भी कर सकते हैं मल्टीपल टाइम पे।
और क्या बोल रहे हैं C D R W drive needed to be install लेकिन इसके केस में जो C D R W drive है उसको हमारे कंप्यूटर में कंप्यूटर सिस्टम में क्या होना चाहिए इंस्टॉल्ड होना चाहिए before editing a C D R W okay तो ये था सी डी का और सी डी के टाइप्स अगला है हमारा डीवीडी डीवीडी के केस में क्या होता है? डीवीडी मतलब हुआ डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क इसमें क्या होता है? It look like a CD CD की तरह ही हमें अपेयर्स होता है और इनके जो प्रिंसिपल और इसकी जो टेक्निक्स हैं वो भी सीडी की सिमिलर होता है। लेकिन सीडी के कंपेयर में ये जो सॉरी सीडी के कंपेयर में जो डीवीडी है वो ज़्यादा डाटा स्टोर कर सकता है। अप्रोक्सीमेटली सिक्स टाइम्स ज़्यादा डाटा ये क्या करता है स्टोर करने की इसकी कैपेसिटी होती है। यानी कि सीडी कितना करती थी हमारा? आ, कुछ एमबी का डाटा स्टोर करती थी लेकिन जो हमारा डीवीडी है ये फोर टू सेवन जीबी से सेवनटीन जीबी का डाटा क्या कर सकता है स्टोर कर सकता है। यानी कि बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन और जितना भी हम बहुत ज़्यादा डाटा हम डीवीडी में स्टोर कर सकते हैं कंपेयर टू सीडी ओके अगली चीज़ बोल रहा है ब्लू रे डिस्क ब्लू रे डिस्क क्या होता है? This is the latest optical storage media ये एक नया टाइप का ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस या फिर मीडिया है that store high definition audio और वीडियो जो कि क्या है, बहुत ज़्यादा डेफिनेशन मतलब कि बहुत ज़्यादा क्वालिटी की, बहुत ज़्यादा एम बी जीबी की वीडियोस को क्या कर सकता है वीडियोस को ऑडियो को स्टोर कर सकता है। It is similar to CD and DVD ये भी सीडी और डीवीडी के सिमिलर है, जैसे सिमिलर कैसे ये भी एक टाइप की ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है। जो कि क्या करता है डाटा को स्टोर करता है रिट्रीव करता है, ठीक है? But it can store up to seventy five GB of data यानी कि लेकिन इसकी ये डिफरेंस है कि ये बहुत ज़्यादा डीवीडी से भी ज़्यादा डाटा को क्या करता है स्टोर करता है। Approximately seven twenty seven GB of data को ये क्या कर सकता है स्टोर कर सकता है इन अ सिंगल लेयर देखो, इसके भी दो टाइप होते हैं, एक सिंगल लेयर डिस्क होती है एक डबल लेयर डिस्क मतलब कि डबल या फिर डुअल लेयर डिस्क होती है। सिंगल लेयर में तो ये twenty seven GB of data को स्टोर कर सकता है but dual data dual layer disk में ये फिफ्टी फोर जीबी डाटा को स्टोर कर सकता है, ठीक है? तो अगली चीज़ क्या बोल रहा है? While CD and DVD use a red laser beam ठीक है? अब हमने आगे पढ़ा था सीडी और डीवीडी क्या है? रेड लेजर बीम का यूज़ करते हैं। किसके लिए? अगर उसमें कोई डाटा हमने फ़ीड करना है या फिर कोई नई जो इन्फॉर्मेशन जो फीडेड इन्फॉर्मेशन है उसको रीड करना है, इस केस में हम लोग रेड लेजर बीम का यूज़ करते हैं in case CD and DVD but हमको क्या है, जब हम लोग डुअल रे डिस्क का यूज़ करेंगे, ये जो हमारे ब्लू रे डिस्क का डिस्क यूज़ करेंगे, इस केस में अगर हमने इंफॉर्मेशन को फ़ीड करना है या फिर इंफॉर्मेशन को रीड करना है, इस केस में हम लोगों को ब्लू लेजर बीम का यूज़ करना पड़ता है instead of red laser beam okay तो ये इसके बीच में डिफरेंस हो गया। तो ये काफ़ी इजी था, सिंपल सी चीज़ें सिंपल लैंग्वेज में भी है। तो ये था हमारा ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी। होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो, मे भी थोड़ी हेल्पफुल भी रही हो। तो आप इसमें क्या है, ये सारी चीज़ें अगर आपसे ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी पूछ जाए और इस पर क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। इससे शॉर्ट नोट, दो शॉर्ट नोट तो पूछे ही जाते हैं, ठीक है, क्योंकि ये सिलेबस, इसका सिलेबस ही बहुत छोटा है, तीन ही यूनिट है, तो इससे क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं, ठीक है। तो 75 में इससे क्वेश्चन बनना पॉसिबल, मतलब ये बनता ही है। तो ऑप्टिकल स्टोरेज मेमोरी जो है ये बहुत छोटा भी, आ, मतलब छोटा क्या, ठीक ठाक है और सिंपल लैंग्वेज में सिंपल सा टॉपिक है। होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। इससे रिलेटेड एमएससी और बीएससी से रिलेटेड आपको सारी वीडियोस मेरे चैनल पर मिल जाएँगी। तो इस पर हम लोग वीडियो को यहीं पर फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।